इस वीडियो में हम दो हलाल शेयर के बारे में बात करेंगे जो अपने को एक 50 परसेंट से भी ज़्यादा डिस्काउंट पे मिल रहे हैं और और एक जो है 85 परसेंट से भी ज़्यादा जो है वो नीचे आज के डेट में गिरा हुआ है, अपने को इतना नीचे में मिल रही है। और ये दोनों कंपनी का जो है प्रोमोटर होल्डिंग आप देख सकते हैं कि 70 परसेंट से भी ज़्यादा है। मैं अभी जो है आपको आगे बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए दोस्तों। आपको जो है बहुत सारे चीज़ें जो है इसमें आपको सीखने को मिलेंगे, नई नई चीज़ें, नई बातें आपको इसमें जानने को मिलेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो स्टॉक है उसका नाम है ई के आई एनर्जी। इसके बारे में हम पहले बात करते हैं, उसके बाद फिर नेक्स्ट जो है उसके बारे में बात करेंगे। आप ये देख सकते हैं साढ़े चार सौ के करीब जो है ये अभी ट्रेड कर रहा है। और हम इसके मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखते हैं कि ये जो है 2021 में ये कंपनी जो है शेयर मार्केट में लिस्ट हुई थी और कितने रुपीस पे, फोर्टी रुपीस पे। और उसके बाद जो है कंटिन्यू जो है ये कंपनी क्या क्या दिए, ये दिए रिटर्न्स दिए। कितना रिटर्न दिए आप यहाँ पर देख सकते हो, साढ़े सात हज़ार से भी ज़्यादा जो है ये कंपनी रिटर्न दिए थे। उसके बाद जो है इसका ज़वाल शुरू हुआ और अब तक जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं, लाइव बता रहा हूँ कितना एटी फाइव परसेंट, सॉरी एक सेकंड, एटी एटी फाइव परसेंट से भी ज़्यादा जो है ये नीचे डाउन में आ चुकी है। तो इसका रीज़न क्या है दोस्तों, तो मैंने इनके जो सीईओ है ये कंपनी के, उनका एक इंटरव्यू भी देखा मैं सीएनबीसी या फिर जी बिजनेस पे। तो वो जो है बात बता रहे थे, लेकिन उतना जो है कॉन्फिडेंस से नहीं बता रहे थे, कुछ सेटिस्फैक्शन बातें नहीं बोली। उन्होंने एक रीज़न खाली ये बताया कि यूक्रेन और उसका रशिया का जो वार हो रहा है ना, तो उसकी वजह से जो कंपनी इनका जो है लॉस में जा रही है और डाउन में जा रही है। तो ये कंपनी का थोड़ा कुछ बैकग्राउंड भी देख लेते हैं कि कंपनी करती क्या है, उसके बाद हम इसका फाइनेंशियल भी थोड़े बहुत जो है इसका खंगालेंगे। हाँ, तो हम आ गए हैं ई के आई जो है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे और हम इसको जो है नीचे स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर you know क्या बोल रहे हैं, हु वी आर, इस यहाँ पर बोल रहे हैं कि हम कौन है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर कंपनी का नाम दिया है। उसके बाद क्या क्या बोल रहे हैं, international climate sector globally is a leading carbon credit developer and supplier across the globe. यानी कि ये वर्ल्ड वाइड जो वर्ल्ड वाइड में इनका जो है कार्बन क्रेडिट का डेवलपर और सप्लायर का इसका काम है। और ये कंपनी जो है सिर्फ बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे इसका जो है ये कंपनी लिस्ट है। कंपनी के पास जो है कितना 14 इयर्स का बोल रहे कि इसके पास एक्सपीरियंस है, 14 ईयर ओल्ड है। तो विजय केडिया सर जो है बहुत बड़े इन्वेस्टर है अपने इंडिया के। उन्होंने उन्होंने क्या बोलते हैं कि कंपनी का जो है ना एक कम से कम 15 ईयर जो है कंपनी जो है पुरानी होनी चाहिए। उसके पास जो है फिफ्टीन फिफ्टीन ईयर्स का, पंद्रह साल का कम से कम उसको एक्सपीरियंस होना चाहिए और फ्यूचर में बेटर कर सकती है। तो और हम जो है और थोड़े कुछ इसका कंपनी के बारे में हम जानेंगे। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हो और ऑफरिंग यहाँ पर मैं अगर आपको बताना शुरू करूँगा तो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएंगी वीडियो। तो मैं जो है आपको यहाँ पर मेन मेन चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर आप जो है इसका क्लाइंट्स क्लाइंट्स दे सकते हैं दोस्तों, ये जो है बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड जो है ये भी इसका क्लाइंट है, फॉर्चून फोर्टम है इनका, फोर्टम है, ग्रीक है और इंडियन रेलवेज़ है और ये और एनटीपीसी भी है। और आप यहाँ पर जैसे जैसे आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर वर्ल्ड बैंक, सस्टेन, जेपी और सीमेंस और आदित्य बिरला जो इनके इनके जो पूरे क्लाइंट्स है। तो और हम यहाँ पर नीचे जब स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर आपको यहाँ पर थोड़े डिटेल क्या दिया है कि कंपनी यहाँ पर ये हाईलाइट क्या करे कि फोर्टीन इयर्स का कंपनी के पास एक्सपीरियंस है, इनका प्रोजेक्ट्स जो है हज़ार के हज़ार से भी ज़्यादा है और इसकी क्लाइंट्स जो है साढ़े तीन हज़ार से ज़्यादा है और एक्सपर्ट जो है अढ़ाई सौ से भी ज़्यादा है। अब अब जो है इस कंपनी के हम फाइनेंशियल देखेंगे। हाँ तो दोस्तों हम आगे हैं यहाँ पर स्क्रीनर डॉट इन पे। आप किसी भी कंपनी को जो है अगर फंडामेंटली अगर आपको फंडामेंटल चेक करना है, देखना है कंपनी का, तो आप जो है ये बेस्ट वेबसाइट आप यहाँ पर आकर दे सकते हैं। तो यहाँ पर जो है कि यहाँ पर कंपनी का जो अबाउट में लिखा है, मैं जो आपको बताया कि ये कार्बन का ट्रेडिंग करती है और इसका मार्केट कैप देख, देख, देखते हैं दोस्तों। आप इसका मार्केट कैप देख सकते हैं सिर्फ बारह सौ करोड़ की है। मतलब ये कंपनी जो है स्मॉल कैप में आती है, स्मॉल कैप से भी बहुत नीचे नैनो कैप या आप इसको पेनी स्टॉक बोल सकते हैं। तो ये ऐसी जो कंपनी होती है ना दोस्तों, बारह सौ करोड़ की या दो हज़ार करोड़ की या सौ हज़ार करोड़ की, तो ये ये जो है ना कंपनी बहुत ज़्यादा रिस्की होती है। ये कंपनी में अगर कोई एक करोड़ इन्वेस्ट कर दिया समझो, तो ये कंपनी जो ये शेयर जो है एकदम बीस परसेंट तीस परसेंट ऐसे जो है ऊपर अपर सर्किट लगाना शुरू कर देती है। अगर वही अगर कोई सेल कर दिए, एक पचास लाख साठ लाख भी सेल करे तो फिर वो नीचे बहुत ज़्यादा जो है नीचे भी जाती है, मतलब उरूज ज़वाल बहुत ज़्यादा होती है ऐसी कंपनी में जिसका मार्केट कैप कम हो। और मैं जो आपको नेक्स्ट स्टॉक के बारे में जो बताऊंगा तो वो जो है आपको लार्ज कैप में, वो कंपनी लार्ज कैप की। वीडियो को लाइक भी कर दें दोस्तों। और <clears throat> इस कंपनी का एक प्लस पॉइंट क्या है दोस्तों, कंपनी जो डिविडेंड भी पे करती है और इसका फेस वैल्यू भी द, दस का है, जो कि बाद में कंपनी जो है स्प्लिट भी कर सकती है, जो कि एक ये होती है। और कंपनी का आप यहाँ पर पी रेशियो देख सकते हो दोस्तों, बहुत कम है, थ्री पॉइंट फिफ्टी एट है। तो इसमें जो है जो एक्सपर्ट्स है ना, तो इसमें जो है वो कंडीशन के लिहाज से इसमें इख्तलाफ करते हैं कि कंपनी का पी जो है कुछ कंपनी का ज़्यादा भी होना चाहिए, कम, कम भी होना चाहिए। तो हम इसके उत्तर डिटेल में न जाते। ये तो कंपनी जो है बहुत अभी नीचे गिरी हुई कंपनी, तो हम इसके बारे में इतना क्यों बाल का खाल निकालें, हम आगे इसका दूसरे चीज़ें देखते हैं। और इस कंपनी का अगर हम ये देखेंगे कॉम्पिटिटर, मतलब इसके जो है इसी टाइप की जो दूसरी कंपनीज है वो कौन कौन सी है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो गुजरात गैस आप यहाँ पर देख सकते हैं, और ये क्या है सेंचुरी प्ले बोर्ड देख सकते हैं, सी डी एस एल है अपना, और शीला फॉर्म है, और अलग बला बला बहुत सारे हैं। तो इसका जो ये कॉम्पिटिटर है। और हम जो है नीचे देखते हैं, जैसे कि ये मैं आपको बता रहा हूँ ये सेल्स इसमें जो है ना ईयर बाय ईयर जो है ना ग्रोथ होना चाहिए, मतलब बढ़ना चाहिए। लेकिन ये क्या है, यहाँ पर 500 के बाद जो है उसके बाद ये जो है डिक्लाइन होना शुरू हो गया है। वो इसलिए कि दोस्तों कि शेयर ही जो है खुद जो है नीचे जा रही है। तो प्रॉफिट भी आप देख सकते हैं कि एक टाइम पे जो है 146, 200 से भी ऊपर दिए। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें अब जो है 47 है, सिर्फ 2 डिजिट में है। नेट <clears throat> नेट प्रॉफिट भी 3 डिजिट में था और अभी जो है सिर्फ 28 डिजिट में है। तो हम इसके ये सब चीज़ों को छोड़ते हैं, छोड़ के हम आगे बढ़ते हैं। आ, कुछ मेन चीज़ें हम देख लेते हैं दोस्तों। जैसे कि यहाँ पर रिजर्व्स है, रिजर्व्स मतलब कंपनी के पास जो है एक्स्ट्रा पैसे कितने हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो तो दोस्तों बहुत ज़्यादा है और ईयर बाय ईयर जो है इनका रिजर्व्स बढ़ा है और कंपनी के पास बोरोइंग भी बहुत है, ना के बराबर है, आप ज़ीरो बोरोइंग बोल सकते हैं इसको। और इस हिसाब से हम इस, इस कंपनी का ये भी जानेंगे कि ये Sharia-compliant तो ये है ही, मैं पहले ही मैं थंबनेल में बता दिया हूँ, एक बार फिर से जो है वहाँ पर इस्लामिक स्टॉक स्क्रीनर पे भी चेक कर लेंगे। अब जो सबसे मेन बात इस कंपनी का वो है प्रोमोटर होल्डिंग। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों प्रोमोटर होल्डिंग आ, कितना है, 73% से भी ज़्यादा है प्रोमोटर होल्डिंग। और आप शुरू में यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी में जो है जो फॉरेन इन्वेस्टर और जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स इन्वेस्टर है वो जो इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे। बट जैसे ही कंपनी जो है ज़वाल शुरू हुआ, कंपनी का नीचे जाना शुरू हुआ, तो यहाँ पर देख सकते हैं पूरे जो है खिसक लिए धीरे धीरे। अब तो फॉरेन इन्वेस्टर जो है 4.69 को निकाल के सिर्फ 0.23% इनका स्टेक, और डोमेस्टिक तो पूरे ही निकल गए। तो इस हिसाब से देखा गया तो दोस्तों ये कंपनी बहुत रिस्की भी है और अगर आप अपना लक, अपना किस्मत आजमाना चाहते हैं तो आप जो है इसमें कुछ अपना जो है परसेंट जो है लगा के जो है छोड़, लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ सकते हैं। ये मेरी जो है राय है, ये कोई रिकमेंड नहीं है दोस्तों। मतलब ये जो छोटी कंपनी होती है ना पेनी स्टॉक, इसमें जो है फॉर एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूँ, अगर आप कंपनी आपके पास एक्स्ट्रा अमाउंट है, जैसे कि आपके पास 1 लाख रुपये है, तो उसमें से जो है कितना, अगर आप 1 लाख रुपये अगर इन्वेस्ट करना, इन्वेस्ट के लिए आप रखे हैं तो उसमें से जो है 1-2% 500 हज़ार रुपये इतना ही लगाना, लगाने की होती है ऐसी कंपनी में। आ, ये जो है कंपनी जो है ज़ीरो भी हो सकती है दोस्तों और ये मल्टी बैगर भी रिटर्न भी दे सकती है ऐसी कंपनी। जैसे कि वो कितना 3000 पे गया था कंपनी, अब जो है कुछ 400 450 पे है, तो वो बाय कम बैक भी कर सकती है और उससे वो रिकॉर्ड भी तोड़ सकती है। नहीं तो ये कंपनी जो है ज़ीरो भी हो सकती है। तो ये भी जो है नेगेटिव भी ये भी है। तो हम इस कंपनी क्या अब ये जान लेते हैं कि ये कंपनी Sharia-compliant है नहीं है। मैं आपको बता देता हूँ यहाँ से सर्च सर्च करके आ, क्या नाम है उसका, हाँ ई के आई एनर्जी, यहाँ पर देख सकते हो ग्रीन में शो हो रहा है। तो जैसे मैं आपको बताया, वाह भाई, इनका जो है गैर शरई चीज़ों में इन्वेस्टमेंट भी ज़ीरो है और इनका पा, इनके पास ये क्या, क्या बोलते हैं, कर्ज़ा भी ज़ीरो है। मतलब यहाँ पर तो ये पूरों में जो है पास है, डन है। तो जैसे मैं आपको बताया कि सिर्फ डेट फ्री होना ज़रूरी नहीं है, बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें देखनी होती है, जैसे मैंने आपको पूरा बताया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यहाँ तक जो है बातें समझ में आ गई होंगी। अब हम दूसरी कंपनी के बारे में बात करते हैं। सेकंड वन है, हम यहाँ पर ही सर्च कर लेते हैं दोस्तों। सेकंड है अडानी विलमार। यहाँ पर ग्रीन में शो रहे हैं, जैसे हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये पूरा में पास है, कंपनी के पास सिर्फ 11% क्या है कर्ज है, और इनका जो है गैर शरई चीज़ों में भी इन्वेस्टमेंट और उसका इनकम जो आ रही है वो भी ज़ीरो है। तो मैं यहाँ पर आपको बता दिया, तो अडानी से आपको समझ में आ, आ गया होगा। हम इसके बारे में अभी आगे बात करने वाले हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर आ गए हैं और हम यहाँ पर इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ये कंपनी जो एक टाइम पे कितना गया था, नौ आठ सौ से भी ज़्यादा ऊपर गया था, और ये एक टाइम पे मेरा जो है फेवरेट शेयर हुआ करता था। और कंपनी जो है ये लिस्ट कब हुई ये देखते हैं, आ, लिस्ट हुई थी 2022 में, अभी पिछले साल ही ये लिस्ट हुई है। और अभी इसका आ, मैं आपको ये पर बता देता हूँ, आपको ये करके देखो 50% डिस्काउंट पे अभी ये नीचे हम जो है मुख्तसर करते हुए इस कंप, इस कंपनी के बारे में Fundamentals Analysis करते हैं। तो हम चलते हैं फिर से आ, किस पे, हाँ स्क्रीनर पे। तो हम यहाँ पर आगे स्क्रीनर पे, क्या नाम था, AWL। तो हम इसकी कुछ बेसिक चीज़ें जान लेते हैं दोस्तों। कंपनी का नाम है अडानी विलमार और ये FMCG सेक्टर में आती है। तो आ, हम यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी क्या क्या प्रोवाइड करती है कंज्यूमर्स को। आ, तेल हो गया, मीठा तेल, आटा हो गया, चा, चावल और दा, दाल और शक्कर वगैरह। ये पूरे जो है ये कंपनी क्या करती है, ड्राइव ब्रांड्स ब्रॉड स्पेक्ट्रम, यानी कि अच्छी क्वालिटी ये कंपनी जो है ये पूरी चीज़ें जो है अच्छी क्वालिटी के साथ यहाँ पर कंपनी के बारे में ये जान लेते हैं।
प्रोवाइड करती है।
इसका मार्केट कैप आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, 51,000 यानी कि 52,000 करोड़ के आसपास जो है इसका मार्केट कैप है, मतलब ये लार्ज कैप में ये कंपनी आती कर सकते हैं।
देखिए है।
और इसका ROC जो है कम है और ROE भी कम है। और ये अभी तक कंपनी जो डिविडेंड नहीं दी है, जो कि बहुत ही नेगेटिव बोल सकते हैं। और कंपनी का फेस वैल्यू भी सिर्फ 1 है। हम जो है इसका कंपनी के जो है कॉम्पिटिटर देखते हैं, मतलब कंपनी के इसी टाइप के दूसरे कंपनी कौन कौन से है। तो ये कंपनी जो है अपने सेक्टर में आप यहाँ पर देख सकते हैं नंबर 1 पे है, और उसके बाद जो ये पूरी कंपनीज है। आ, बाकी हम क्वार्टरली रिजल्ट्स में देखेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी जो है ये कितना चौदह हज़ार से ऊपर जो है दोनों सेल्स एंड एक्सपेंसेस जो है आ, इतना हो गया था 2022 में। उसके बाद फिर जो है यहाँ पर देख सकते हैं आप नीचे डाउन में है, मतलब शेयर ही डाउन में है तो ये पूरा डाउन में है। देख सकते हैं कि ये 600 से 300 पे आ गई है और नेट प्रॉफिट में भी आप यहाँ पर देख सकते हैं 277 से डबल डिजिट में आ गई है। मतलब अभी कंपनी जो है इनका अच्छा दिन नहीं चल रहा वो हिंडनबर्ग की वजह से। और भी हम जो है नीचे कुछ और चीज़ें देखते हैं। हाँ, कंपनी का ये देख लेते हैं दोस्तों, रिजर्व्स। रिजर्व्स जो है बहुत ही ज़बरदस्त रिजर्व्स है कंपनी के पास। और कंपनी का जो मैं आपको बताया कि इनके पास 11% ये है कर्जा है, वो चलता है इतना तो। और कंपनी का जो है एसेट जो है ये हाँ थोड़ा कम हुआ है, चलता पहले से थोड़ा कम हुआ है। और कंपनी का नेट कैश फ्लो दे सकते हैं, तो अभी जो है 190 है नेट कैश फ्लो में, तो पॉजिटिव है। अब इसका जो है हम कंपनी का ये देख लेते हैं प्रोमोटर होल्डिंग। तो कंपनी का जो प्रोमोटर होल्डिंग है ना दोस्तों, 75% से भी ज़्यादा है इनके पास। मतलब ये सेवन, ये कानून ये है कि 75% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए प्रोमोटर्स के पास होल्डिंग। तो ये कंपनी जो है कभी भी इसको सेल कर सकती है अपना, और अगर ये एफ आई और डी आई अगर इसको ख़रीद लेती है तो अच्छी बात। और ये इन्वेस्टर जो है 2000 आ, मतलब मार्च में, इसी साल मार्च में जो है 1.23 था, जो कि अभी सेल करके 1.14 कर दिए हैं।
बात है।
और ये भी जो है खिसक रहे हैं समझो धीरे धीरे फॉरेन और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स। तो ये पूरा बैकग्राउंड था दोस्तों इस कंपनी का। अडानी विलमार है कंपनी का नाम, जो कि अडानी के ग्रुप में ये कंपनी आती है।
और
आप सबको तो पता ही है कि अडानी के ऊपर जो है एलिगेशन लगा है, तो उसकी वजह से जो है उनके पूरे शेयर जो है डाउन में गया है, जिसके साथ ये भी अडानी विलमार। अगर अडानी की शेयर अगर कम बैक करती है तो ये जो है आपको जो है मल्टी बैगर्स रिटर्न दे सकती है।
जो डाउन में गई है।
हाँ, और एक एक और चीज़ इसमें जो है मिसिंग हो रही है वो ये है कि प्रोमोटर्स के प्लेजिंग तो नहीं है, प्रोमोटर जो है ये दो भी कंपनी के बारे में जो मैंने बताया कि दोनों का जो प्रोमोटर्स है तो उनका जो है गिरवी तो नहीं रखी हुई है उन अपना शेयर्स है, तो वो भी हम देख लेते हैं। तो हम यहाँ पर ई के आई का जो है प्रोमोटर प्लेजिंग देख रहे हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा जीरो है, जो कि बहुत अच्छी बात है। हम दूसरा देखते हैं अडानी पूरा जीरो परसेंट गिरवी है, जो कि बहुत अच्छी बात है।
सकते पूरा
ऐसा ज़रूर करें दोस्तों। और ये जो है मेरी तरफ से कोई रिकमेंड नहीं है, ये मैं आपको सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन एजुकेशनल पर्पज़ के लिए मैंने आपको बताया है। बाकी जो है आप अगर इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अपने जो फाइनेंशियल एडवाइज़र जो है उनसे एक बार सलाह मशवरा ज़रूर करें।
रिस्की
कंपनीज में बहुत ही आ, कम इन्वेस्ट इन्वेस्ट करना होता है और उसको इन्वेस्ट करके छोड़ देना होता है लॉन्ग टर्म के लिए। अगर कंपनी जो है अगर लग रहा तो कम बैक अगर कंपनी करती है तो बहुत अच्छा खासा मल्टी बैगर रिटर्न दे सकती है। आ, और जो Fundamentally स्ट्रांग मैंने एक रिसेंटली एक वीडियो बनाया था पॉली कैप, वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वो कंपनी जो है दोस्तों बहुत ही ख़ानदानी और मजबूत कंपनी जो है फर्दर स्टडी करके उस कंपनी के बारे में उसमें इन्वेस्ट करेंगे तो आपको जो है इंशाल्लाह फ़ायदा होने के चांसेस उसमें ज़्यादा हो जाएंगे।
उसमें
तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी ज़रूर शेयर करें और आप मेरे लिंक के थ्रू जो है आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। Angel One, Zerodha और Upstox का नीचे लिंक जो है मिल जाएगा, आप उसके थ्रू जो है आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो ये सिलसिला इंशाल्लाह अब अब जारी रहेगा दोस्तों। आपने अगर यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो आप जो है दोस्तों मेरे लिए बहुत ही स्पेशल है। आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मैंने इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखा है। इस तरह के जो एजुकेशनल वीडियोस होते हैं तो इसमें जो है आप पूरा वीडियोस देखा करें, चाहे किसी भी यूट्यूबर का रहें तो पूरा वीडियोस देखें ताकि आपको जो है पूरा पूरा नॉलेज आपको मिले। पूरा नॉलेज मिलेगा दोस्तों तो वो जो है नुकसानदेह होगा, ख़ासतौर से जो है ये शेयर मार्केट में। तो आप अपनी लर्निंग का जो है सफ़र जारी रखिए और ख़ुद से भी स्टडी करिए। मैं भी जो है पूरा सीख सीख के ही मैं आपको बता रहा हूँ, मुझे भी ज़्यादा कुछ नहीं आता, तो जितना मुझे आता है मैं आपको आ, बता रहा हूँ। तो ये जो है थोड़ी टेक्निकल ज़रूर है, लेकिन उतना भी टफ नहीं है दोस्तों, कोई भी इसको समझ सकता है, कोई भी इसको ईज़िली जो है एनालिसिस कर, कर, कर सकता है। आप लोग जो है अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।